श्रीमद् भागवतम स्कंद <clears throat> दसम अध्याय अड़सठ, सांब का विवाह, श्लोक संख्या सड़तीस, शब्दार्थ, अनुवाद, तात्पर्य, श्री श्रीमदेसी भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद के शिष्यों के द्वारा। यस्यांघ्रि पंकज रजोखिल लोकपालहि मौल्योत्तमैर्धृतमुपासित तीर्थ तीर्थम ब्रह्मा भवोऽहमपि यस्य कलः कलायाः श्रीश्चोद्वहेम चिरमस्य नृपासनम क्व। शब्दार्थ, यस्य जिसके अंग्र पैरों की पंकज कमल सदृश रजः धूल अखिल समस्त लोक लोकों के पाल ही शासकों द्वारा मौली मुकुट उत्तमय उत्तम श्रेष्ठ धृतम धारण किया हुआ उपासिता पूज्य तीर्थ तीर्थ स्थानों का तीर्थम तीर्थ पवित्रता का उद्गम ब्रह्मा ब्रह्मा भवः शिव अहम मैं अपि भी यस्य जिसके कलाह अंश कलाया अंश के श्री लक्ष्मी च भी उद्वहेम धारण करते हैं चिरम निरंतर अस्य उसका नृप आसनम राज सिंहासन क्व कहाँ। अनुवाद, ये श्लोक भगवान बलराम कहते हैं और क्रुद्ध होकर गुस्से में कौरव को सुनाते, भीष्म आदि उनको सुनाते हैं। पूरा मैं आज बहुत सुंदर कथा है, मैं समझाऊंगा पूरा, पहले से हम लेंगे। बलराम भगवान का स्वभाव कैसा है, कितना दयालु और कितना मृदु स्वभाव है, वो पूरे आज की कथा में हम देखेंगे। भगवान बलराम कहते हैं, कृष्ण के चरण कमलों की धूल जो सभी तीर्थ स्थानों के लिए पवित्रता के उद्गम है, बड़े बड़े देवताओं द्वारा पूजी जाती है। समस्त लोकों के प्रधान देवता उनकी सेवा में लगे रहते हैं और अपने मुकुटों पर कृष्ण के चरण कमलों की धूल धारण करके अपने को परम भाग्यशाली मानते हैं।
ब्रह्मा तथा शिवजी जैसे बड़े बड़े देवता, यहाँ तक कि लक्ष्मी जी और मैं भी, यानी कि बलराम भी, उनके दिव्य व्यक्तित्व के अंश है और हम भी उस धूल को बड़ी सावधानी से अपने सिरों पर धारण करते हैं। क्या इतने पर भी कृष्ण राज प्रतीकों का उपयोग करने या राज सिंहासन पर बैठने के योग्य नहीं है? तात्पर्य, श्रील प्रभुपाद के शिष्य कहते हैं, उपर्युक्त भावार्थ श्रील प्रभुपाद कृत भगवान कृष्ण पर आधारित है। श्रील श्रीधर स्वामी के अनुसार यहाँ पर विशेष रूप से उल्लिखित तीर्थ स्थान गंगा नदी है। गंगा जल सारे जगत को आप्लावित करता है और चूंकि गंगा कृष्ण के चरण कमलों से निकलती है, अतः इसके तट महान तीर्थ स्थान बन गए हैं। ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानंजन शलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्री गुरु श्रीयुतपदकमलं श्री गुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगण रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्ण चैतन्यदेवं श्री राधा कृष्ण पादान् सहगण ललिता श्री विशाखान्वितांश्च। नमस्ते हलग्राह, नमस्ते मुशलायुध, नमस्ते रेवती कांता, नमस्ते भक्तवत्सल, नमस्ते धरणीधर, नमस्ते बलिनाम श्रेष्ठ, प्रलंबारे नमस्तेस्तु एहि मां कृष्ण पूर्वज। हे कृष्ण करुणा सिंधो दीनबंधो जगतपते, गोपेश गोपिका कांत राधाकांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी, वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। भगवान श्री बलराम आविर्भाव तिथि, भगवान बलराम पूर्णिमा महोत्सव। तो आज हम भगवान बलराम के गुणगान श्रवण कीर्तन करने का सुअवसर को सुअवसर का लाभ लेंगे। ऐसी कथा हमारे करोड़ों जन्म के पाप कर्मों को, पाप कर्मों को नष्ट करके हमें भगवान कृष्ण बलराम के चरण कमलों के शरण में ले सकते हैं। तो ये कथा बहुत शुणु शुभदम सुखदम भवसारम। भगवान की कथा, भगवान के अवतार सब शुभ है और सुखद है और ये हमारे जीवन का सार है। तो हमें नित्य इस कथा का पान करना चाहिए, अमृत, इस कथामृतम। हम्म? ये कथामृतम हमें हमारे जीवन को पवित्र बनाता है और ये जिनका सौभाग्य है वही इस कथामृत का पान कर सकेगा, बाकी सबके भाग्य में ये नहीं होती है। हम्म? मैंने कल बताया था विस्तार से कि हम कितने भाग्यशाली हैं कि इस भौतिक जगत में लोग चांद तक सिर्फ पहुंचते हैं, पहुंचने का दावा करते हैं, लेकिन हम तो इस पूरे ब्रह्मांड को भेद के आध्यात्मिक जगत के ऊपर सर्वोच्च लोक की कथा की बात कर रहे हैं। कितने भाग्य है हमारा, ये कोई साधारण व्यक्ति को नहीं मिलता है। अहो बत स्वपचवतो गरियान यज्जीवा अग्रे वर्तते नाम तुभ्यम। भगवान कपिल देव को देवहूति माता जी कहते हैं कि जिनकी जीवा के अग्रभाग में भगवान कृष्ण का नाम है, जो हरे कृष्ण हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, वो कितना सौभाग्यशाली। अहो बत स्वपचवतो गरियान, हाँ, ये बहुत ही महिमाशाली है जो भगवान का नाम लेता है। हाँ, क्यों? तेपो तपस्ते जुहू शश्नुआर्या, उन्होंने सब तप तप लिया, सभी नदियों में स्नान कर लिया, सभी तीर्थ स्थानों की यात्रा कर ली, सभी स्वाध्याय वेद पाठ कर लिया, तभी उनकी जीवा पे भगवान का नाम आएगा और उनकी कान में भगवान की कथा जाएगी। तो ये कोई भाग्य की बात है, ऐसा नहीं हम लोग को टाइम मिला आज हाफ डे कर लिया और सुन लिया, नहीं। ये दुर्लभ मनुष्य जीवन में ये दुर्लभ तक सबको नहीं मिलती है। चार लाख मनुष्य योनि है, तो सब कृष्ण के बलराम के गुणगान नहीं करते। उसमें से भी बहुत कम लोग वेदों के अनुयायी है, और वो वेदों के अनुयायी में भी भगवान को निराकार मानने वाले बहुत हैं। ये सकाम कर्मी बहुत हैं जो सिर्फ आते हैं चले जाते हैं, थोड़ा भगवान को अर्पण किया और उससे डबल मांगा और चले जाते हैं, ये सकाम कर्मी। लेकिन भक्त ऐसे नहीं है। भक्त भगवान को सिर्फ प्रसन्न करने के लिए और भगवान की कथा सुनने के लालायित रहते हैं, उनको और कुछ नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि उन्होंने ये सब कर लिया, सकाम कर्म, ज्ञान, ध्यान सब उन्होंने पिछले जन्मों में कर लिया, तब जाके उसको यहाँ बैठ के कृष्ण कथा सुनने का अवसर मिलता है। और आज कितना बलराम भगवान कौन है, कब हम, हमने कब जाना था बलराम कौन है हमारे जीवन में? ये जीवन में तो हमने जाना नहीं, ISKCON से जुड़े उससे पहले।
कभी नहीं जाना। ठीक है, बलराम है, कृष्ण बलराम, लेकिन कौन है वो नहीं जानते थे। तो आज हम प्रयास करेंगे भगवान बलराम जो कि पूर्ण पुरुषोत्तम परमेश्वर भगवान कृष्ण सभी अवतार के स्रोत हैं, और कृष्ण और बलराम, बलराम उनके द्वितीय शरीर है। कृष्ण और बलराम में सिर्फ रंग का फर्क है। बलराम भगवान सफेद श्वेत और कृष्ण काले हैं, बस उतना ही फर्क है। वे दोनों एक ही रूप है, केवल उनके शरीर में अंतर है, ये बस, और कुछ नहीं है। बलराम श्री कृष्ण के स्वंश विस्तार, स्व उनके अंश है, अतएव कृष्ण तथा बलराम की शक्ति में कोई अंतर नहीं है। फिर भी <clears throat> भगवान बलराम कृष्ण की सेवा करने के लिए अन्य पांच रूप धारण करते हैं। भगवान बलराम, वो कृष्ण और बलराम में कोई अंतर नहीं है, दोनों भगवान सर्व समान शक्तिशाली है, प्रथम विस्तार है भगवान के। फिर भी भगवान बलराम अपने को कृष्ण का दास समझते हैं, वो कृष्ण का, कृष्ण को अपना आधार समझते हैं। देखिए, कृष्ण का दास और कृष्ण ही उनके आधार है। इसीलिए बलराम भगवान, हम वृंदावन में देखेंगे कृष्ण के कंधे पर उन्होंने हाथ रखा है, क्योंकि वो कृष्ण उनके आधार है। ऐसा दोनों एक ही है। तो भगवान बलराम पांच रूप धारण करते, महासंकर्षण, फिर कारणोदकशायी विष्णु, गर्भोदकशायी विष्णु, क्षीरोदकशायी विष्णु और शेष। ये जो महासंकर्षण, कारणोदकशायी विष्णु, क्षीरो, अ, गर्भोदकशायी विष्णु, क्षीरोदकशायी विष्णु, ये चार रूप इस भौतिक जगत के उत्पत्ति के कारण है। ये हम जो इस जगत में रहते हैं, ऐसा असंख्य ब्रह्मांड है और उन सब की उत्पत्ति भगवान बलराम के कला अंश के अंश ये रूप करते हैं। और जो शेष है, अनंत शेष, जो इस ब्रह्मांड को धारण करते हैं, तो ब्रह्मांड उनके सर पर एक राई के दाने के समान, उनको मालूम ही नहीं कहाँ है ब्रह्मांड। ये अनंत शेष, ये बलराम भगवान की कला, पांच, पांचवा विस्तार। हाँ, ये चैतन्य चरितामृत में वर्णन है कि भगवान अनंत शेष को ज्ञान ही नहीं है कि उनके सर पर ये है, ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड है। जैसे हमारे सर में कुछ एक राई का दाना या कुछ रख दो तो हमको मालूम पड़े कि कहाँ है, ढूंढेंगे। ऐसे ही भगवान शेष, हाँ, और वो भगवान शेष भगवान कृष्ण की निजी सेवा करने के लिए उत्तरदायित्व है, वो जवाबदारी लेते हैं। क्या क्या निजी सेवा? वो उनकी छाता, छत्र, फिर पादुका, भगवान की पादुका, वो शेष का विस्तार है। शैया, भगवान का शयन करने की शैया। और हम देखते हैं गर्भोदकशायी विष्णु लेटे हुए वो शैया वो शैया भगवान अनंत अनंत शेष है। और अनंत शेष, जब भगवान कृष्ण का जन्म हुआ, तब <clears throat> यमुना पार कर रहे थे तो अनंत शेष उनके साथ छत्र छत्र धारण करके, उनका रक्षण करने के लिए। कितना बारिश हो रहा था। फिर भगवान के वस्त्र, फिर भगवान के जो वस्त्र है वो अनंत शेष का विस्तार है। भगवान को बैठने की आराम कुर्सी, उनका निवास स्थान, रहने का निवास स्थान, भगवान यज्ञोपवीत जनोई पहनते वो, और सिंहासन, ये सब भगवान बलराम के कला अनंत शेष का विस्तार है। श्री बलराम सेवक भगवान है जो सारे कार्य में भगवान कृष्ण की सेवा करते हैं। भगवान फिर भी भगवान बलराम अपने को दास मानते हैं और कृष्ण को अपना स्वामी मानते हैं। इस प्रकार वे अपने आप को कृष्ण का स्वामी, कृष्ण का दास ही नहीं, अंश का अंश मानते हैं। कभी कभी जब ज्येष्ठ भगवान श्री कृष्ण के ज्येष्ठ भ्राता भगवान खेलने के बाद थक जाते तो अपना सिर, वो जंगल में जाते थे वन में, तो अपना सिर किसी ग्वाल बाल के इसमें रख देते थे और सो जाते थे। तब भगवान स्वयं भगवान कृष्ण उनके पैर दबाते थे बलराम के। एक बार जब कौरवों ने बलदेव को अपनी ओर मिलाने के लिए उनकी चापलूसी की, आज की कथा का ये पार्ट है, मैं पूरा कथा बताऊंगा, ये थोड़ा बलराम भगवान के गुणगान से शुरू करें। और श्री कृष्ण के बारे में भला बुरा कहा, तब भगवान बलराम ने अत्यंत क्रुद्ध होकर कहा, वो कौरव चापलूसी करे, बोला मैं बलदाम बलदेव बलराम को हम समझा लेंगे कृष्ण को निंदा करके। बलराम भगवान एकदम क्रुद्ध हो गए। भगवान ने कहा, भगवान कृष्ण के लिए सिंहासन का क्या महत्व है? विभिन्न लोकों के स्वामी उनके चरण कमलों की धूल अपने मुकुटधारी शिरों पर धारण करते हैं। यह धूल तीर्थ स्थानों को पवित्र बनाती है। यहाँ तक कि ब्रह्मा जी, शिव जी, लक्ष्मी और मैं बलराम, जो कि उनके पूर्णांश के अंश है, अपने अपने सिरों पर उस धूल को सदैव धारण करते हैं। भगवान श्री बलराम हमें भक्ति में प्रगति के, करने के लिए बल देते हैं। श्री बलराम पूर्णिमा के दिन पर हम भगवान बलराम को प्रार्थना करें कि वे हमें भक्ति के लिए बल प्रदान करें। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो इतने महान बलराम भगवान की लीला आज हम देखेंगे। क्यों भगवान क्रोधित हुए, बलराम भगवान क्यों क्रोधित हुए? तो इसकी शुरुआत होती है सांब विवाह, सांब का विवाह इस अध्याय में। तो मैं सिर्फ अनुवाद और कहीं कहीं प्रभुपाद का तात्पर्य थोड़ा बोलूंगा। इस प्रकार हम कथा आगे बढ़ाएंगे।
सुखदेव गोस्वामी कथा की शुरुआत करें प्रथम श्लोक से कि हे राजन, जाम्बवती के पुत्र सांब ने जो सदैव युद्ध में विजयी होता था, दुर्योधन की पुत्री लक्षणा, लक्ष्मणा का उसके स्वयंवर समारोह में अपहरण कर लिया। सांब जाके कृष्ण के पुत्र जाम्बवती के द्वारा कृष्ण का पुत्र है और उसका नाम सांब, स अम्ब, वो हमेशा माता के पास ही रहता था। हाँ, ऐसा प्रभुपाद कहते हैं कि धृतराष्ट्र के पुत्र दुर्योधन की पुत्री लक्ष्मणा विवाह के योग्य थी। वह कुरुवंश की एक अत्यंत सुयोग्य कन्या थी और अनेक राजकुमार उसके विवाह करने के इच्छुक थे। ऐसी दशा में स्वयंवर संस्कार का आयोजन किया जाता है जिससे कन्या अपनी रुचि अनुसार वर का चुनाव कर सके। जब लक्ष्मणा स्वयंवर सभा में वर चुनने जा रही थी तभी सांब उस सभा में उपस्थित हुआ। सांब भगवान श्री कृष्ण की प्रमुख रानियों में से एक श्रीमती जाम्बवती का पुत्र था। सांब को यह नाम इसलिए दिया गया था क्योंकि अति दुष्ट बालक होने से वह सदैव अपनी माता के पास रहता था। सांब नाम सूचित करता है कि वह पुत्र, कि यह पुत्र अपनी माता का लाडला था। अंबा का अर्थ है माता और स का अर्थ है साथ। अतएव सांब को यह विशेष नाम इसलिए दिया गया क्योंकि वह सदैव अपनी माता के साथ रहता था। इसीलिए जब वह साम जामवती सुत भी कहलाता था। हम्म। और जैसा कि पहले बताया जा चुका है, श्री कृष्ण के सारे पुत्र अपने महान पिता भगवान कृष्ण के ही समान योग्य थे। हम्म। यद्यपि लक्ष्मणा जो दुर्योधन की पुत्री को सांब से विवाह करने की इच्छा नहीं थी, तथापि सांब दुर्योधन की पुत्री लक्ष्मणा को प्राप्त करना चाहता था, इसलिए सांब ने स्वयंवर, स्वयंवर समारोह से लक्ष्मणा का बलपूर्वक अपहरण कर लिया। फिर दूसरा श्लोक, क्रुद्ध कौरवों ने कहा, इस बुरे आचरण वाले बालक ने हमारी अविवाहित कन्या को इसकी इच्छा के विरुद्ध बलपूर्वक हर कर हमारा अपमान किया है। बुरे आचरण वाले इस सांब को बंदी बना लो, आखिर वृष्णिजन हमारा क्या कर लेंगे। देखो कौरवों को इतना अभिमान आ गया, वो बोलते हैं वृष्णिजन या कृष्णा यादव ये सब क्या कर लेंगे, वे हमारी ही कृपा से हमारे द्वारा प्रदत्त पृथ्वी पर शासन कर रहे हैं। देखो ये कौरव बोल रहे हैं, यदि वृष्णि लोग यह सुनकर कि उनका पुत्र पकड़ा गया है यहां आते हैं तो हम उनके घमंड को तोड़ डालेंगे। यानी ये सब यादव वृष्णि कृष्ण के वंश लोग आएंगे तो उनका घमंड तोड़ डालेंगे। इस प्रकार से वे उसी तरह दमित हो जाएंगे जिस तरह कठोर नियंत्रण के अंतर्गत शारीरिक इंद्रियां दमित हो जाती है। यह कहकर कुरुवंश के वयोवृद्ध, इसमें भीष्म पितामह भी थे, वयोवृद्ध सदस्य द्वारा अपनी योजना की स्वीकृति लेने पर कर्ण, शल, भूरी, यज्ञकेतु तथा सुयोधन, यानी दुर्योधन दुर्योधन का एक नाम सुयोधन भी है, सांब पर आक्रमण करने के लिए कुछ कर गए। तो यहाँ भीष्म पितामह भी इसमें शामिल थे हाँ, कि उनको अभिमान हो गया है। फिर आगे छठा श्लोक, दुर्योधन तथा उनके साथियों को अपनी ओर दौड़ते देखकर महारथी सांब ने अपना सुंदर धनुष्य धारण कर लिया और वह सिंह की तरह अकेला खड़ा हो गया। अकेला, कृष्ण का बेटा है ना, कृष्ण के समान शक्तिशाली है। हम देखते हैं पिछले अध्याय में कि भगवान कृष्ण ने ऐसा ही रुक्मणी के विवाह के दरमियान उनका विवाह हो रहा था, तो भगवान कृष्ण वहां गए और उठा के जैसे एक सिंह पकड़ लेता है बकरी को, इस प्रकार उन्होंने उठा के चले गए। और बहुत सारे हजारों लोग थे, राजा महाराजा, वो सबको बीच में से लेके गए इस प्रकार। और फिर बहुत बड़ी सुंदर कथा है कृष्ण रुक्मणी अपहरण की, तो कृष्ण द्वारा तो ऐसे ही सांब ने किया। तो महारथी सांब ये सब आए, दुर्योधन ये सब आए, तो क्या किया महारथी सांब ने, महारथी, महारथी यानी अकेले एक हजार रथी के साथ लड़ सकते हैं, अकेले। हम तो एक दो तीन आ जाते हैं, हाँ, तो बोलते हैं, फिर दूसरा अरे एक, एक one by one, one by one है, हमारे साथ कोई लड़ने आएंगे तो सौ जन आ जाएंगे तो हम तो ढीले हो जाएंगे, सौ नहीं दो आ जाए तो ढीले हो जाएंगे, हाँ, किसको किसको मारेंगे। लेकिन यहाँ क्या, महारथी सांब अपना सुंदर धनुष्य धारण करके सिंह की तरह अकेला खड़ा हो गया। ये है कृष्णा के पुत्र, और हम भी कृष्ण के अंश है। हमें भी ऐसे निर्भय होना चाहिए, निडर, चाहे सामने कितने भी लोग आ जाए, मारने के लिए नहीं, मायाग्रस्त लोग, हम तो मार, हम मार भी सकते हैं। प्रभुपाद कहते हैं, एक कथा है, अ, भरत महाराज की भागवतम में, तो उसमें, अ, भरत महाराज को जब बलि दिया जा रहा था, वो दुष्ट डाकू द्वारा, वो पशु बलि, मानव बलि, तो अब खड़क, तीक्ष्ण खड़क से उनके ऊपर ये किया, तो भगवान बिल्कुल, भरत महाराज बिल्कुल नहीं डरे, जड़ भरत। उसमें प्रभुपाद तात्पर्य लिखते हैं कि भक्त को कोई डर नहीं लगता है, इसीलिए भक्त निर्भय होकर सब जगह प्रचार करने जाता है। प्रभुपाद अमेरिका गए विकट परिस्थिति में, यही बताते हैं भक्त निडर होता है। तो ये, ये तो भगवान कृष्ण का बेटा है। पकड़ने के लिए कृत संकल्प क्रुद्ध कर्ण इत्यादि धनुर्धरों ने जोर जोर से सांब को कहा, ठहरो, और युद्ध करो, ठहरो, युद्ध करो। वे उसके पास आए और उस पर बाणों की वर्षा करने लगे। अभी देखो कर्ण, दुर्योधन, ये सब लिखा है, भूरी यज्ञ के तो हाँ, शल, ये सब महारथी थे। आगे, हे कुरुश्रेष्ठ, ये शुकदेव गोस्वामी कथा कहते हैं, चूँकि कृष्ण के पुत्र साम को कुरुगण अनैतिक रीति से तंग कर रहे थे, ये नीति नहीं है, अच्छी बात नहीं है, अनीति है, एक साथ हमला करना। अतः यदुकुल का यह वह प्रिय पुत्र अपने आक्रमण को सहन नहीं कर सका, जिस तरह एक सिंह क्षुद्र पशुओं के आक्रमण को सहन नहीं कर पाता। प्रभुपाद लिखते हैं, भगवान श्री कृष्ण के पुत्र रूप में यदुवंश का गौरवपूर्ण पुत्र सांब अचिंत्य शक्तियों से समन्वित था, उनमें अचिंत्य शक्तियाँ थी। फिर आगे, अपने अद्भुत धनुष को टंकार करके वीर सांब को, सांब ने बाणों से कर्ण आदि छहों योद्धाओं पर प्रहार किया। छह के छह योद्धा पर उसने छहों रथों को उतने ही बाणों से, चारों घोड़ों की टोली को चार बाणों से और प्रत्येक साथी को एक एक बाण से भेद डाला। इस तरह अपने रथों की बागडोर संभालने वाले महान धनुर्धरों पर भी प्रहार किया। शत्रु योद्धाओं ने सांब को उसके इस पराक्रम प्रदर्शन के लिए बधाई दी। सामने भी अद्भुत पराक्रम किया, किंतु उन्होंने उसे रथ से नीचे उतरने पर विवश कर दिया और उसके बाद उनमें से चार ने उनके चारों घोड़ों को मार दिया। ये उतर गए रथ से ये सब लोग, पर उन वो चारों, उनमें से चार ने उसके चारों घोड़ों को मार दिया, एक ने उसके साथी को मार डाला और दूसरे ने उनके धनुष को तोड़ डाला, सांब को, अनीति से। युद्ध के दौरान सांब को रथ विहीन करके कुरु योद्धाओं ने बड़ी मुश्किल से उसे बाँध लिया और तब वे उस कुमार तथा अपनी राजकुमारी को लेकर विजयी भाव से अपने नगर में प्रविष्ट हुए। उसको बाँध के मुश्किल से बाँध पाए। हे राजन, जब राजाओं ने, राजाओं को मैसेज मिल गया, कहा? यादवों को। किसने दिया होगा मैसेज? बोलो। नारद मुनि। तुरंत नारद मुनि भगवान की लीला में बहुत अच्छा सहयोग करते हैं, हम्म? वो तुरंत, ताकि जल्दी भगवान लीला प्रकट करें, देर नहीं। उस, वो बहुत आतुर होते हैं नारद मुनि कि भगवान जल्दी जल्दी। जब भगवान कृष्ण के पहले जो पुत्र उत्पन्न हुए वसुदेव की माता को, तो पहला पुत्र लेके जब वसुदेव गए कंस के पास, तो कंस ने बोला ये तो बहुत प्रामाणिक है, चलो उनको दे दिया जा पुत्र। तब नारद जी आए, अरे भाई तुम उसको दे रहे हो वापस?
नहीं नहीं उसको मार दो तुमने, नहीं तो इसमें से कौन सा कृष्ण आएगा तुमको मारने वाला तो पैदा हो गया है, ये है। तो उनको मारने लगते हैं। तो सोचते कि ऐसा नारद मुनि क्यों ऐसा झगड़ा करवाते हैं? वास्तव प्रभुपाद इसके तात्पर्य में लिखते हैं कि नारद मुनि उत्सुक थे भगवान कृष्ण के जन्म के लिए, आतुर थे। जैसे हम कृष्ण जन्माष्टमी, बलराम पूर्णिमा, रथ यात्रा, इसमें आतुर रहते हैं, कब आए कब आए, हम कब सेवा करें। इसी प्रकार नारद मुनि आतुर रहते हैं। इसीलिए हे राजन, जब यादवों ने श्री नारद से यह समाचार सुना तो वे क्रुद्ध हो उठे। राजा उग्रसेन द्वारा प्रेरित किए जाने पर उन्होंने कुरुओं के विरुद्ध युद्ध की तैयारी कर ली। फिर किंतु अभी भगवान बलराम की प्रवेश, हम्म, बलराम भगवान कैसे है? किंतु भगवान बलराम ने वृष्णि वीरों के क्रोध को शांत किया। रुको, जिन्होंने पहले से अपने कवच धारण कर लिए थे, ये ये सब यादव वृष्णियों ने तो सब कवच पहन लिया था, युद्ध करना, ये मजा आती है उनको युद्ध करने की। और ऐसा ललकार में शाम को पकड़ लिया, वो भी इससे चीटिंग से, छोड़ेंगे नहीं हम उनको। क्या समझते अपने आप को कौरव, सब बख्तर पहन लिया। हाँ? कलह के युग को शुद्ध करने वाले बलराम कुरुओं तथा वृष्णियों के बीच कलह नहीं चाहते थे। हम देखते हैं ये युद्ध हुआ तब भगवान बलराम नहीं रहे थे वहां, वो चले गए, वो नहीं चाहते थे। अतः वे ब्राह्मणों तथा परिवार के गुरुजनों, बड़े बड़े लोगों को अपने रथ पर हस्तिनापुर ले गए सबको। उनका रथ सूर्य की तरह तेजोमय था, तेजमय होगा ना। जब वे जा रहे थे तो ऐसे लग रहा था मानो प्रधान ग्रहों द्वारा गिरा चंद्रमा हो। नीताई पद कमला कोटि चंद्र सुशीतल, चंद्र शीतल है। प्रधान ग्रहों द्वारा गिरा चंद्रमा हो, यानी चंद्रमा और उसके नक्षत्र कितना सुंदर लगता है। ये लोगों को चंद्र पे पत्थर दिखे, धूल दिखी, हाँ? और बोलते हैं वहां टेम्परेचर कितना, चालीस, आज को मुझे बता रहे चालीस टेम्परेचर है। अरे चंद्र इतना शीतल है, एयर कंडीशन, उनको वहां गर्मी लगी, वो गर्मी लगेगी ना, वो सूट पहना है, ऐसा भारी सूट पहना है, तो मैं सोचता हूँ ये सूट पहनेगा तो एक घंटे में तो आदमी ये हो जाएगा। अभी समझो अभी गर्मी है, मैं दो चार स्वेटर पहन लूँ तो मैं क्या करूँ, अरे भाई निकालो इसको जल्दी। तो उन्होंने तो सूट पहना था तो कितना गर्मी लगता होगा। इससे भी हम पता चल कर सकते हैं कि ये सब क्या है, गलत है। उसमें एसी थोड़ा था, गर्मी लगती है। एनीवे जो है वो, तो ये चंद्र चंद्र जैसे दिख रहे थे भगवान बलराम, कितने सुंदर है।
हस्तिना पहुंचकर बलराम नगर के बाहर एक बगीचे में रह गए, वो अंदर प्रवेश नहीं किया उन्होंने। और उद्धव को उद्धव को बोला, धृतराष्ट्र के इरादों का पता लगाने के लिए आगे भेज दिया। प्रभुपाद कहते हैं, जब श्री बलराम हस्तिनापुर की सीमा पर पहुँचे हैं तो उन्होंने नगर में प्रवेश नहीं किया। अपितु नगर के बाहर एक छोटे से उद्यान गृह में डेरा तंबू लगा दिया। तब उन्होंने उद्धव से कहा कि वे कुरुवंश के प्रमुखों से भेंट करके उनसे पूछे कि वे यदुवंश के युद्ध करना चाहते हैं या समझौता करना चाहते हैं। देखिए बलराम, सब वृष्णि और यादव गुस्से में थे, नहीं युद्ध करेंगे। देखो अभी उनका विचार जान लेते हैं। ये है बलराम। अंबिका पुत्र धृतराष्ट्र तथा भीष्म, द्रोण, बाहलिक तथा दुर्योधन को समुचित आदर देकर उद्धव ने उन्हें बतलाया कि भगवान बलराम आ गए आ गए हैं। यह सुनकर कि अपने प्रियतम मित्र बलराम आ चुके हैं, बलराम सबके प्रिय थे, दुर्योधन को भी। दुर्योधन कृष्ण को, कृष्ण उनको अच्छा नहीं लगता था दुर्योधन को, उसको वो जादूगर मानते थे, लेकिन बलराम के लिए दुर्योधन को बहुत प्रेम था। यह सुनकर कि उनके प्रियतम मित्र बलराम आ चुके हैं, वे अत्यधिक प्रसन्न हुए और सर्वप्रथम उन्होंने उद्धव का आदर किया। तत्पश्चात वे अपने हाथों में शुभ भेंट लेकर भगवान से मिलने गए, बलराम से मिलने गए। प्रभुपाद कहते हैं, कुरुवंश के प्रधान गण विशेष रूप से धृतराष्ट्र तथा दुर्योधन अत्यंत हर्षित हुए, क्योंकि उन्हें यह भली भांति पता था कि भगवान श्री बलराम उनके परिवार के महान शुभ चिंतक है। हाँ? यह समाचार सुनकर उनके हर्ष की सीमा न रही। अतएव उन्होंने तत्काल उद्धव का स्वागत किया। भगवान बलराम का उचित स्वागत करने के लिए वे अपने अपने हाथों में उनके स्वागत की शुभ सामग्री लेकर उनसे भेंट करने नगर द्वार के बाहर गए, सब गए। वे भगवान बलराम के पास गए और गौओं तथा अर्घ्य की भेंटों से यथोचित विधि से उनकी पूजा की। सम्मान, जब हम देखते हैं कोई, जब गुरु महाराज आते हैं या कोई भी महान व्यक्तित्व आते हैं तो हम उनकी पूजा, उनको सम्मान, उनको ध्यान ये सब अर्पण करते हैं। इस प्रकार उन्होंने पूजा की। कुरुओं में से उन लोगों ने जो उनकी असली शक्ति से परिचित थे, भूमि को सिर से छूकर उन्हें प्रणाम किया। और इस प्रणाम भीष्मदेव भी थे। प्रभुपाद आचार्य कहते हैं कि भीष्मदेव जैसे गुरुजनों ने भी बलराम भगवान को प्रणाम किया। बलराम हालाँकि उनसे उम्र में छोटे थे, फिर भी भीष्मदेव ने भी बलराम को नमस्कार किया। वो सब जानते थे ये बलराम क्या, भीष्म, विशेष करके भीष्म पितामह तो जानते थे।
जब दोनों पक्षों ने सुन लिया कि उनके संबंधीगण कुशल मंगल से है और दोनों ने एक दूसरे से कुशल मंगल का तथा स्वास्थ्य के विषय में पूछताछ कर ली, तो बलराम ने कुरुओं से सीधे तौर पर इस प्रकार से कहा। सब बातचीत कही, कैसे हो, सब ठीक है ना, सब कौरव और वृष्णि की ओर से सब बात हुई। फिर भगवान बलराम ने सीधे ही बात पर आ गए। उन्होंने कहा कि बलराम भगवान कहते अभी, राजा उग्रसेन हमारे स्वामी तथा राजाओं के भी शासक है। वो हमारे स्वामी है उग्रसेन। तुम लोग एकाग्र चित्त से उसे, उसे सुन लो। भगवान बलराम उनका मैसेज दे रहे उग्रसेन राजा का, जो उन्होंने तुम लोगों को करने के लिए कहा है, और तब उसे तुरंत करो। बलराम भगवान कह रहे कि जो उग्रसेन ने कहा वो तुम सुनो और वो उनके आदेश का तुम तुरंत पालन करो। बलराम भगवान कहते राजा उग्रसेन ने कहा है कि यद्यपि तुम में से कहीं ने अधर्म का सहारा लेकर धर्म के सिद्धांतों पर चलने वाले अकेले प्रतिद्वंद्वी को पराजित किया है, फिर भी मैं पारिवारिक सदस्यों में एकता बनाए रखने के लिए यह सब सहन कर रहा हूं। ये उग्रसेन राजा कहते हैं। बलराम के पराक्रम, साहस तथा बल से पूरित एवं उनकी शक्ति के समरूप इन शब्दों को सुनकर कौरवगण क्रुद्ध हो उठे और इस प्रकार बोले, गुस्से हो गए ये सब, और बोले, ओ यह कितनी विचित्र बात है। बलराम के सामने बोल रहे हैं। देखिए अभी तो स्वागत किया, लेकिन थोड़ा सा सुना, अरे ये तो अपनी प्रशंसा कर रहे हैं, हमको ये उग्रसेन की बात सुनने का बाधित कर रहे और वो बोले वो करने के लिए बोल रहे हैं, गुस्से हो गए। अभी देखो कैसी बात कर रहे थे, यही भौतिक जगत के लोगों का स्वभाव है। हालाँकि इनका उद्देश्य हमारे जैसा नहीं है। हम थोड़ा झगड़ा करने के लिए कोई समाधान करने आते हैं और बोलते हैं भाई देखो बड़ा आदमी है, उनके समाधान, क्या बड़ा आदमी है वो, मारो, इस प्रकार ये। हालाँकि यहाँ जो पीछे हम देखेंगे कि इस प्रकार से झगड़ा नहीं है। तो ये कौरव कुरुनायक ने कहा, ओ यह कितनी विचित्र बात है, काल की गति निसंदेह दुर्लंघ्य है। अब पैरों की एक जूती उस सर पर चढ़ना चाहती है जिसमें राजमुकुट सुशोभित है। ये कौरव बोल रहे हैं। चूँकि ये, ये वृष्णि जन हमसे वैवाहिक संबंधों से बंधे हैं, इसलिए हमने उन्हें अपनी शैया, आसन तथा भोजन में बराबरी का पद दे रखा है।
असल में तो हम ही ने इन्हें राज सिंहासन प्रदान किया है, ये ऐसा बोल रहे हैं। चूंकि हमने परवाह नहीं की इसलिए वे चमड़ी के पंखे तथा शंख, श्वेत छाता, सिंहासन तथा राजशैया का भोग कर सके। ये सब कुरुवंश, कुरु अग्रणी बोल रहे हैं इनको, बलराम को, कि ये, ये सब लोग। उस तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद कहते हैं कि कुरुगण सोच रहे थे कि यदुओं को चाहिए था कि हमारी उपस्थिति में ऐसी राजसी सामग्री का उपयोग न करते, किंतु हमने अपने पारिवारिक संबंधों के कारण उन्हें ऐसा करने से रोका नहीं। हाँ, तो वो लोग इतने घमंडी बन गए। अब यदुओं को इससे आगे इन राजसी प्रतीकों का उपयोग न करने दिया जाए, बंद कर दो ये सब, कृष्ण को ये सब, ये राजसी वंश, श्यामर, ये सब शैया बंद कर दो, क्योंकि अब ये प्रदान करने वाले वालों, वालों के लिए कष्टप्रद बन रहे हैं। मतलब हम लोगों ने उनको दिया और वो लोग इतना हमारे ऊपर चढ़ गए, अभी हमको कष्ट दे रहे हैं। जिस तरह विषैले सांपों को पिलाया गया दूध, देखो कैसे कटु शब्द वापर रहे हैं ये सब। ये यादवगण हमारी कृपा से समृद्ध बनकर अब सारी लाज शर्म को खो चुके हैं और हमें आदेश देने का दुस्साहस कर रहे हैं। फिर शुकदेव गोस्वामी श्री बादरायण ने कहा, हे भारत में श्रेष्ठ, अपने उच्च जन्म तथा संबंधों के ऐश्वर्य से फूलकर कुप्पा हुए दमन घमंडी कुरु जब ये कटु वचन बलराम से कह चुके तो वे अपने नगर को वापस चले गए। ऐसा बोल के चले गए। ये भगवान बलराम कैसा बोल के चले गए। कुरुओं के दुराचरण को देखकर तथा उनके भद्दे शब्दों को सुनकर अच्युत भगवान बलराम क्रोध से उबल पड़े। उनका मुखमंडल देखने में भयावना था और बारंबार हंसते हुए वे इस प्रकार बोले। भगवान बलराम ने कहा, स्पष्ट है कि इन बदमाशों की विविध वासनाओं ने इन्हें इतना दम्भी बना दिया है कि वे शांति चाहते ही नहीं। मैं तो शांति का प्रस्ताव लेके आया था, वहां वृष्णि लोग, यादव, मेरे परिवारजन इनके साथ युद्ध करने के लिए तैयार थे और उनका एक ही काफी इन सबका नाश करने के लिए। मैंने उनको रोक के रखा, मैं संधि करने के लिए आया और ये लोग देखो बदमाश, हम्म, इतना दम्भी हो गया कि वे शांति नहीं चाहते हैं, तो फिर इन्हें शारीरिक दंड द्वारा समझाना बुझाना होगा। क्षमा, मैं पहले शांति से प्रस्ताव लेकर आया था, अब ये शांति नहीं चाहते, अभी दंड देना पड़ेगा। कि जिस तरह लाठी से पशुओं को सीधा किया जाता है, अब ये पशु जैसे है। ओ, मैं धीरे धीरे ही क्रुद्ध यदुजनों तथा कृष्णों को भी, जिन्हें क्रोध आ, आ गया था, शांत कर सका। जैसे तैसे बलराम भगवान शांत किया।
सोचिए, हाँ, ये बलराम भगवान वही है जब अर्जुन द्रौपदी का, अरे सुभद्रा का अपहरण करके ले गए थे, वो संन्यास रूप में थे अर्जुन, अपहरण करके लेके गए, तो ये, ये जब मालूम पड़ा बलराम को तो बहुत गुस्से हो गए। तो बलराम का पैर पकड़ के कृष्ण उनको शांत किया, आप शांत हो जाओ। फिर उनको अर्जुन और सुभद्रा का बुला के वापस ये करवाया, विवाह संपन्न और भेंट दी। तो ये बलराम सबको शांत किया। भाई ये लोग तो गुस्से में थे, हम्म? मैं जिन्हें क्रोध में धीरे धीरे उनको शांत कर सका। मैं इन कौरवों के लिए शांति की कामना करते हुए यहाँ आया। देखो, किंतु ये इतने मूर्ख स्वभाव के कलह प्रिय और तथा दुष्ट है कि उन्होंने बारंबार मेरा अनादर किया है। दम के कारण इन्होंने मुझसे कटु वचन कहने का दुस्साहस किया है। अभी भगवान बलराम कहते क्या भोजो वृष्णियों तथा अंधकों के स्वामी राजा उग्रसेन आदेश देने योग्य नहीं है, जबकि इंद्र तथा अन्य लोकपालक उनके आदेशों का पालन करते हैं। वही कृष्णा जो सुधर्मा सभा भवन के अधिकारी हैं और जिन्होंने अपने आनंद के लिए अमर देवताओं से पारिजात वृक्ष ले लिया, क्या वही कृष्ण राज सिंहासन पर बैठने योग्य नहीं है? समस्त ब्रह्मांड के स्वामिनी साक्षात लक्ष्मी जी उनके पैरों की पूजा करती है और उन्हीं लक्ष्मी के पति तथा मर्त्य राजा की सात सामग्री के पात्र नहीं है। अभी आज का श्लोक इसी संदर्भ में बोलते हैं, कृष्ण के चरण कमलों की धूल जो सभी तीर्थ स्थानों के लिए पवित्रता के उद्गम है, बड़े बड़े देवता द्वारा पूजी जाती है। समस्त लोकों के प्रधान देवता उनकी सेवा में लगे रहते हैं और अपने मुकुटों पर कृष्ण के चरण कमल की धूल धारण करके अपने को परम भाग्यशाली मानते हैं। जब हम मंदिर में जाते हैं तो हम मंदिर के उमरे पर ऐसे क्या करते हैं मालूम है? वहाँ जो मंदिर में भगवान के दर्शन करने आए भक्त लोग, उनकी चरण रज को हम मस्तक पे धारण करते हैं। उसी प्रकार ये बड़े बड़े देवताओं, बड़े बड़े राजा, मुकुटधारी राजा भगवान के चरण कमल को अपने मुकुट पर धारण करने के लिए तैयार है और वो परम भाग्यशाली मानते हैं अपने आप को। ये कृष्ण की ये लोग अपमान कर रहे हैं। ब्रह्मा तथा शिवजी जैसे बड़े बड़े देवता, यहाँ तक कि लक्ष्मी जी और मैं भी, बलराम कहते हैं, उनके दिव्य व्यक्तित्व के अंश है। हम सब तो उनके अंश है।
और हम भी उस धूल को बड़ी सावधानी से अपने सिरों पर धारण करते हैं। देखिए बलराम कहते हैं, मैं भी, हम सब, ये ब्रह्मा, शिवजी, लक्ष्मी देवी, मैं सब सावधानी से धारण करते हैं। इतनी पवित्र धूल है। क्या इतने पर भी कृष्ण राज प्रतीकों का उपयोग करने का या राज सिंहासन पर बैठने के योग्य नहीं है? ये बलराम गुस्से होकर बोलते हैं। फिर आगर कहते हैं, हम वृष्णिगण केवल उस छोटे से भूभाग का भोग करते हैं जिस किसी की कुरुगण हमें अनुमति देते हैं। क्या हम कुरुमती की अनुमति से कर रहे हैं? और हम निसंदेह जूते हैं जबकि कुरुगण सिर है। क्या हम जूते हैं? उन्होंने बोला ना कि उन, ये कुरुवन, कुरु अग्रणी ने क्या बोला कि ये जूता अभी हमारे मस्तक पर चढ़ रहा है। तो ये बलराम कहते क्या हम जूते हैं और वो सिर है? हा? क्या उन्होंने दिया हमको छोटा भाग, ये मथुरा द्वारका, और हम उसको ग्रहण कर रहे हैं? भगवान बलराम, जरा देखो तो इन अभिमानी कुरुओं को जो सामान्य शराबियों की तरह अपने तथाकथित अधिकार से उन्मत्त है। ऐसा कौन वास्तविक शासक जो आदेश देने के अधिकारी से युक्त है, उनके मूर्खतापूर्ण एवं बेतुके शब्दों को सह सकेगा? कौन सह सकेगा? क्रुद्ध बलराम ने घोषणा की, आज मैं पृथ्वी को कौरवों से विहीन कर दूंगा। यह कहकर उन्होंने अपना हलायुध ले लिया। नमस्ते हला हलाग्रह, नमस्ते मुशलायुध। ये बलराम और उठ खड़े हुए, मानो तीनों लोगों को स्वाहा करने जा रहे हो। इसीलिए बलराम, देखो पहले कैसे थे बलराम, चंद्रमा जैसे, वर्णन है ना, चंद्रमा जैसे तारों से घिरे हुए, कितने सुंदर, सुशीतल, शांत, और झगड़ा करना नहीं, नहीं तो फिर तुरंत ही जाके उधर सबके कॉलर पकड़े, क्या बोले तुम लोग, क्या शाम को छोड़ो, नहीं, सिस्टमेटिक। मैं बलराम हूं, ये जो तुम खड़े हो ना, ये पृथ्वी सहित सारे ब्रह्मांड मेरे अंश के अंश के मस्तक पर ये राई के दाने के बराबर है। तुम क्या समझते हो? ये बलराम, हाँ? देखिए पहले शांत थे, एकदम शांति से गए, नहीं माने, तब उन्होंने अभी उनको दिखाना पड़ेगा मैं कौन हूं, और अपना हया हलायुध ले लिया और उठ खड़े हुए, मानो तीनों लोगों को स्वाहा करने जा। अभी ये उनका देखो, ये भगवान बलराम वही है जो काल हम्म, स्वाहा करने जा रहे, सबको खाने जा रहे। अभी उनका गुस्सा कैसा होगा? भगवान प्रेम पूर्ण देते हैं, ऐसा भगवान का गुस्सा भी पूर्ण होता है। तो हमें सावधान रहना चाहिए भगवान के गुस्से से।
हाँ, हम भगवान बलराम को हमेशा भोगता, उनको हम उनकी सेवा करें, हमको उनके सेवक बने रहे। भगवान ने क्रुद्ध होकर अपने हल की नोक से हस्तिनापुर को उखाड़ा, पूरा हस्तिनापुर को हल लेके, जैसे एक बच्चा एक छोटा सा ये हाँ, टुकड़े को उठा उखाड़ रहा है, और संपूर्ण नगर को गंगा नदी में फेंकने की मंशा से उसे घसीटने लगे। घसीटे जा रहे अपने नगर को समुद्र में गन्नाई की तरह डगमगाते, जब भूकंप आ गया, गंगा में गिरने ही वाला देखकर सारे कौरव भयभीत हो उठे। वे अपने प्राण बचाने के लिए अपने साथ अपने परिवारों को लेकर भगवान की शरण लेने गए। सांब तथा लक्ष्मणा को आगे करके उन्होंने विनयपूर्वक अपने हाथ जोड़ लिए। वो आगे लेके लो भाई, ये, हाँ? लातों के भूत बातों से नहीं मानते, लेकिन कौरव ऐसे नहीं थे। कौरवों ने कहा, अभी स्तुति करते कौरवों की। पहले उन्होंने निंदा की कि तुम सब जूते हैं सर पर चढ़ गए और तुम शंख, ये चामर, फिर मयूरपंख, राज सिंहासन, तुम इसके लायक थोड़ी हो, ये तो हमने तुमने तुमको दिया है। उग्रसेन जो थे वो इनके अंडर में आता है, हस्तिनापुर के अंडर में आता है उग्रसेन राजा। हाँ, ये मथुरा हस्तिनापुर के अंडर में। तो वो लोग ऐसे ही समझ के हम ही मालिक है। तब कहते, अभी आप कौरवों की शान ठिकाना ही बोले, हे राम, हे सर्वाधार राम, राम यानी बलराम, हरे कृष्ण महामंत्र में जो राम है, हरे राम, वो बलराम भी है। और हरे, हरे वो बलराम की पत्नी, उसका अंतरंग शक्ति रेवती माता, नमस्ते नमस्ते हलायुध, नमस्ते हलग्रह, नम रेवती कांत, भगवान बलराम के एक नाम है कि रेवती कांत। तो हे राम, हे सर्वाधार राम, हम आपकी शक्ति के बारे में कुछ भी नहीं जानते, कृपया हमारा अपराध क्षमा करें, क्योंकि हम अज्ञानी हैं तथा बहकावे में आ गए थे। आप अकेले जगत का सृजन, अभी उनके दिमाग में आया, देखो पहले ढंग गया था, आप अकेले जगत का सृजन, पालन तथा संहार करते हैं। उनकी अंश के अंश, यस्य कि नहीं शोषित काल मथावलंबी, जो महाविष्णु, कारणोदकशायी विष्णु कौन है, उनके अंश के अंश है वो बलराम। इसलिए बलराम को जानते थे। तो बलराम को क्या कहते हैं, आप अकेले जगत का सृजन, पालन तथा संहार करते हैं और आपका कोई पूर्व हेतु नहीं है, आपका कोई कारण नहीं है। दरअसल हे प्रभु, विद्वानों का कहना है कि जब आप अपनी लीलाएँ करते हैं तो सारे संसार आपके खिलौने जैसे होते हैं। हे हजारों सिरों वाले अनंत, ये भगवान की स्तुति कर रहे हैं। आप अपनी लीला के रूप में इस भूमंडल को अपने एक सिर पर धारण करते हैं। संहार के समय आप सारे ब्रह्मांड को अपने शरीर के भीतर लीन कर लेते हैं और अकेले बचकर विश्राम करने के लिए लेट जाते हैं।
आपका क्रोध हर एक को शिक्षा देने के निमित्त है, या घृणा या द्वेष की अभिव्यक्ति नहीं है। भगवान का, भगवान ने गुस्सा किया बलराम ने, लेकिन कहते हैं आप हर एक को शिक्षा देने के लिए ये घृणा और द्वेष नहीं है आपका। हे परमेश्वर, आप शुद्ध सतोगुण को धारण करते हैं और इस जगत को बनाए रखने तथा इसकी रक्षा करने के लिए ही क्रुद्ध हुए हैं, क्रुद्ध होते हैं। हाँ? तो आगे कहते हैं, हे समस्त जीवों के आत्मा, हे समस्त शक्तियों को धारण करने वाले, हे ब्रह्मांड के अव्यय सृष्टा, हम आपको नमस्कार करते हैं और नमस्कार करते हुए आपकी शरण ग्रहण करते हैं। हम्म। ये अभी हमने कितना सुंदर भजन गाया, निताई पद पासरिया। हम्म, क्या है वो? निताई पद पासरिया। जिन्होंने निताई बलराम के चरण कमल को बोल लिया है वो पशु है। ये पशु दुराचारी है, पशु समान है। इसलिए हम लोगों को भगवान नित्यानंद के चरण कमल को जोर से पकड़ के रखना है। हे समस्त जीवों के आत्मा, हम आपकी शरण ग्रहण करते हैं। शुकदेव गोस्वामी ने कहा, जिन कौरवों का नगर डगमगा रहा था और जो अत्यंत कष्ट में होने से उनकी शरण में आ रहे थे, ऐसे कौरवों द्वारा स्तुति किए जाने पर बलराम शांत हो गए और उनके प्रति कृपालु हो गए। उन्होंने कहा, डरो मत। फिर उनके भय को हर लिया। ये है बलराम। देखिए, उन, उन्होंने कृष्ण के बारे में गलत सुना कि कृष्ण ऐसे, तुरंत गुस्से हो गए। क्या ये सब कृष्ण भोक्ता नहीं है? फिर तुरंत शांत हो गए। ये है भगवान का स्वभाव। हम भक्तों को भी ऐसा ही होना चाहिए। कभी कोई गलती देखे तो गुस्से हो गए, लेकिन तुरंत हमारा गुस्सा ईर्ष्या द्वेष से भरा नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये नुकसान है। हमें बलराम भगवान से यही शिक्षा लेनी है। फिर उन्होंने अब उन, उन्होंने सब शांत हो गए और सबका भय भी हर लिया। अपनी पुत्री के प्रति, हम्म, अपनी पुत्री के प्रति अत्यंत वत्स, वत्सल दुर्योधन ने उसे दहेज में 1260 वर्षीय हाथी, 60 साल के हाथी, उत्तम हाथी, 1,20,000 घोड़े, 6,000 सूर्य जैसे चमकते सुनहरे रथ तथा 1,000 दासियां दी जो गलों में रत्न जड़ित हार पहनी थी। दुर्योधन ने इतना दिया लक्ष्मणा को, शाम को। देखिए, हाँ, आज तो दहेज नहीं देते हैं, दहेज का विरोध करते, दहेज देना चाहिए। एनीवे, एक दूसरा टॉपिक है। यादवों के प्रमुख भगवान ने इन सारे उपहारों को स्वीकार कर लिया और तब अपने पुत्र तथा अपनी पुत्र वधु सहित वहां से प्रस्थान किया और उनके शुभ चिंतकों ने उन्हें बधाई दी। हम्म।
ये तब भगवान हलायुध अपने नगर में प्रवेश हुए और अपने संबंधियों से मिले जिनके हृदय उनके अनुराग में बंधे थे। सब भगवान बलराम को से बंधे थे। प्रेम। सभा भवन में उन्होंने कुरुओं के साथ हुई प्रत्येक घटना यदुओं से कह सुनाई। सब बताया कि ऐसा ऐसा हुआ था। आज भी हस्तिनापुर नगर गंगा के तट पर दक्षिण दिशा में उठा हुआ दिखता है। इस तरह यह भगवान बलराम के पराक्रम का सूचक है। तो प्रभुपाद एक बहुत सुंदर बात लिखते हैं कि कौरवों ने ऐसा क्यों किया, भीष्म पितामह ने ऐसा क्यों किया, इतना गुस्सा क्यों किया, वो नहीं जानते थे क्या? तब कहते हैं आ, स्वयं बलराम जब समझौता करने आए थे, वे एक शक्तिशाली क्षत्रिय थे, अतः उन्होंने कौरवों को तत्काल ही शाम को मुक्त करने का आदेश दिया। इस आदेश से कौरवों ने स्वयं को बाहरी तौर पर अपमानित समझा, अतः उन्होंने बलराम की शक्ति को चुनौती दे दी। वे केवल इतना चाहते थे कि बलराम अपनी अचिंत्य शक्ति का प्रदर्शन करे, इसीलिए इस प्रकार अतीव प्रसन्नतापूर्वक उन्होंने अपनी कन्या शाम को दे दी और सारा मामला फिक्स हो गया। यानी कौरवों ने गुस्से से नहीं, भगवान का पराक्रम जानना चाहते थे, इसलिए ऐसा बोला। तो इस प्रकार भगवान बलराम देखिए कितने महान है, कितने अद्भुत है, भक्तों के प्रिय भक्त वत्सल है। भज भक्त वत्सल गौर हरि, और ये नमस्ते भक्त वत्सल, भगवान भक्त वत्सल है। इतने महान भगवान का गुणगान करने का हमें मौका मिला है, तो हम सब इस महान भगवान को शरण में जाए। निताय पद कमला कोटि चंद्र सुशीतल, और हमें भक्ति में रक्षण करने के लिए उनको प्रार्थना करें कि हमारी भक्ति में रक्षा हो, है ना। हमारे ये बलदेव बल देते हैं हमको और हमारी रक्षा। हम कितना भी गलत करेंगे, गलत करना नहीं है, जैसे कौरवों ने गलत किया था लेकिन उनका उद्देश्य वो नहीं था। इसी प्रकार यदि हम गलती से कोई गलती कर बैठते हैं तो भगवान से माफी मांगनी चाहिए कि भगवान मैं तो एक छोटा सा क्षुल्लक जीव हूं, आपका बल मुझे मिलेगा, थोड़ा भी बल मिलेगा तो मैं भक्ति पथ पर आगे बढ़ पाऊंगा। इस प्रकार हमें भगवान बलराम को सतत प्रार्थना करनी है। ये आ, अद्भुत लीला भगवान बलराम की, और बहुत सारी लीला है। चैतन्य चरितामृत में बहुत वर्णन है जो मैंने आगे बताया। इस प्रकार हम बलराम भगवान को, अद्भुत बलराम भगवान को आ, प्रार्थना करें कि हमें हमेशा इस जीवन में आ, भक्ति, शुद्ध भक्ति प्रदान करें और हमारी जो भी गलतियां हैं उसको हमें सुधारें, ताकि हम भगवान बलराम और कृष्ण के चरण कमलों में अपना जीवन समर्पित करें और इस जन्म मृत्यु को छोड़कर शाश्वत रूप में भगवान बलराम और भगवान कृष्ण की सेवा में लग जाए। हम बलराम के पास जा सकते हैं, ऐसा कोई नहीं है। ये लोग बोलते हम चंद्र पर जा सक, जाएंगे, फ्लाइट में जाएंगे, हम बुकिंग कर लिया, हाँ तो हम भी बुकिंग करते हैं, हम भगवान बलराम के चरण कमल के पास जाएंगे। हम्म, सब अपना जो जाना चाहते नाम लिखवा दो मुझे, जाएंगे हम। हम्म, लेकिन ये नौका में बैठना पड़ेगा और ये हमारी स्पेस शटल उसमें बैठना पड़ेगा। और ये स्पेस शटल है भक्ति, और इस स्पेस शटल का पेट्रोल है हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। ये पेट्रोल पूरना पड़ेगा सतत इसमें, और उसका ऑयलिंग ये सब करना, नियमों का पालन करना। हालांकि इसमें कोई मैकेनिकल कुछ नहीं है, ये सब ये जो विमान है जिसमें हम बैठे हैं भक्ति रूपी, वो दिव्य विमान है, दिव्य है। तो हम भक्ति के मार्ग में बहुत आसानी से भगवान बलराम की कृपा से पहुंच जाएंगे भगवत धाम तक। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। श्रीमद् भागवतम की जय। गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल।